तो आज बनाते हैं हम लोग काले चने की चाट जो बहुत ही बढ़िया लगेगी खाने में और बहुत ज़्यादा इंस्टेंट बनेगी। अगर आपको कुछ चटपटा खाने का मन करो तो आप यूँ बना सकते हो। तो मैंने काले चने को बॉयल करके रखा था। उसके बाद एक मैसर से मैं इसे अच्छी तरीके से मैश कर लूँगी। आप चाहो तो इसे हल्का सा दो तीन मिनट के लिए ना ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड भी कर सकते हो, उसमें थोड़ी कम मेहनत लगेगी। उसके बाद फिर ऐसे उबले हुए चने का ऐसे मैसर से आप मैश करोगे तो तुरंत मैश हो जाती है। उसके बाद फिर अब हम लोग इसमें चार पांच उबले हुए आलू ऐड करेंगे। तो मैंने आलू को पहले से बॉईल करके रखा था और फिर वही मैसर से मैं इसे अच्छी तरीके से मैश कर लूँगी। तो आप ज़रूर इसे ट्राई करके देखना। आलू की टिक्की वाली चाट तो आपने बहुत खाई होगी, ये काले चने का ऐड करके ये फ्यूज़न बना के आप ज़रूर इसे ट्राई करना, बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। फिर मैंने इसमें एक कटोरी बारीक कटा हुआ प्याज ऐड किया, एक कटोरी मैंने इसमें ब्रेड क्रम्स ऐड किए, एक छोटी चम्मच मैंने इसमें नमक ऐड किया। उसके बाद फिर मैंने एक दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड की, एक छोटी चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर ऐड की, एक छोटी चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर ऐड की, एक छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, गरम मसाला और उसके बाद फिर मैंने इसमें बारीक कटी हुई धनिया पत्ता ऐड की। सब चीज़ को एकदम हल्के हाथों से मिक्स करते हुए इसकी छोटी छोटी टिक्कियाँ बना लेंगे। बिल्कुल इसी तरह आपको सब टिक्कियाँ को रेडी कर लेना है। उसके बाद फिर पहले पैन को ना अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे, उसमें सरसों का तेल ऐड करेंगे और तेल को अच्छी तरीके से स्प्रेड कर लेंगे। उसके बाद फिर हम लोग सारी टिक्कियाँ को ना अच्छी तरीके से सेक लेंगे। फ्लेम इसमें मीडियम होगा और उसके बाद फिर फ्लिप करते हुए ना अच्छी तरीके से एकदम टिक्की को सेक लेना है, जब तक एकदम टिक्की ना गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अब ज़रूर इसे ट्राई करके देखना ना, इसका टेस्ट बहुत ही अलग आता है आलू की टिक्की के हिसाब से तो ये बहुत ज़्यादा अलग होता है, क्योंकि इसमें जो चना का फ्यूज़न है ना, ये टेस्ट को, ये चाट को और ज़्यादा टेस्टी बना देगा। तो ये देखो टिक्की रेडी है। अब उसके बाद फिर मैंने इसमें दही ऐड किया और उसके बाद फिर मैंने इसमें थोड़ा सा इमली का चटनी ऐड किया। तो जिस अकॉर्डिंग आपको खट्टा पसंद हो उस अकॉर्डिंग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप प्लेटिंग करना चाट की। उसके ऊपर मैंने थोड़ी सी हरी चटनी ऐड की और उसके बाद फिर मैंने इसमें थोड़ा सा मैंने इसमें जीरा का पाउडर स्प्रिंकल कर दिया और उसके बाद फिर मैंने इसमें थोड़ा सा काला नमक ऐड किया और उसके बाद फिर मैंने इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर ऐड ऐड किया और उसके बाद फिर मैंने इसमें थोड़ी सी चाट मसाले ऐड की और उसके बाद फिर मैंने इसमें थोड़ा सा भुजिया ऐड किया। ये देखो काले चने की आलू वाली टिक्की वाली चाट एकदम रेडी है घर पे। आप ज़रूर इसे ट्राई करना, बहुत ही डिफरेंट टाइप का चाट है लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही मज़ेदार आता है। तो अब जल्दी से लाइक करो, शेयर करो, प्लीज़ सब्सक्राइब।